तिरुपति बालाजी मंदिर जहां साल के 12 महिनों में एक भी दिन ऐसा नहीं होता जब यहां वेकेन टेश्वर स्वामी की दर्शन के लिए भक्तों का तांता न लगा हो यह मंदिर भारत के सबसे चमतकारिक और रहष्य मय मंदिरों में से एक है तिरुमला की पहाड़ों पर बने इस मंदिर को लेकर मानिता यह है कि यहां भगवान बालाजी पतनी पदमावती के साथ रहते हैं इस चमतकारी मंदिर से ऐसे कई रहे से जुड़े हैं जो आपको हैरान कर सकते हैं कहा जाता है कि मंदिर में भगवान वेंके टेश्वर स्वामी खुद विरास्ते हैं क्योंकि उनकी मूर्ती पर लगे बाल असली है इस मूर्ती पर कान लगा कर सुनने पर समुन्दर की लहरों की आवाज सुनाई देती है बालाजी के मंदिर में एक ऐसा दिया भी है जो कभी नहीं वुच्ता इस दिये में ना तो कभी तेल डाला जाता है ना ही घी इस मंदिर के मुख्य द्वार पर दाई तरफ एक छड़ी रखी हुई है किवंदती है कि इस छड़ी से बालाजी की बच्पन में पिटाई की गई थी इस दोरान उनकी ठुड़ी पर चोट लग गई थी तब से आज तक हर शुकरवार उनकी मूर्ती की ठुड़ी पर चंदन का लेप लगाया जाता है मंदिर में बने बालाजी के गर्भ ग्रह में जाकर देखेंगे तो उनकी मूर्ती बीच में दिखाई देगी वहीं गर्भ ग्रह से बहार निकल कर देखने पर लगेगा कि मूर्ती दाई तरफ इस्तित है आलम यह है कि ठंड के बावजुद भी मूर्ती से पसीना आता है इस पत्थर की खाश्यत है कि ये मंदिर के वातावर्ण को काफी ठंडा रखता है भगवान बाला जी के मंदिर से 23 किलो मिटर दूर एक गाव है जहां बहरी लोगों का आना मना है क्योंकि यहीं से बाला जी को चड़ाने के लिए फल, दूद, दही, फूल लाया जाता है पाला जी को और भी करीब से जानने के लिए इस मंदिर में जरूर जाकर आईए तीम खबर अपडेट